हेलो एवरीवन, आप जुड़े हैं IBTS पे आपके अपने maths गुरु सनी भोंसले के साथ। देखिए हम बहुत ही बेहतरीन आपके लिए सीरीज लेके आए हैं। अब इसमें क्या मिलने वाला आपको, चाहे आप कहीं की भी तैयारी कर रहे हो, जैसे आपके आने वाले एग्जाम्स हैं, आप अगर हिमाचल की बात करें पटवारी का एग्जाम आ रहा है, ठीक है, आपके और भी इंस्पेक्टर लेवल के बहुत सारे एग्जाम्स आ रहे हैं, तो उसके लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है वीडियोस। रीजन आप देखेंगे क्योंकि इसमें हम आपको कंसेप्ट ही बताएंगे, इसमें आपको ट्रिक्स भी बताया जाएगा और नए नए मेथड से रूबरू कराया जाएगा। सबसे मेन बात ये है, क्लियर है, बिकॉज यहाँ पे जो एक गुरु वर्ड जोड़ा गया ना, बड़ा सोच समझ के जोड़ा गया, बहुत कुछ है, क्लियर है। तो चलिए शुरू करते हैं एक नया सफर IBTS के साथ। आप जुड़े हैं IBTS पे सनी भोंसले के साथ। चलिए क्वेश्चन नंबर एक की तरफ बढ़े। चलो बच्चों देखो क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहे हैं। If the ratio of ages of two friends A and B in ratio three ratio five and that of B ratio C is three ratio five, then the sum of their ages is one forty seven, then how old is B। देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हम देखो ज्यादा लंबी वीडियो पे we are not focusing, we are focusing ten to twelve question per day. दस से बारह पंद्रह क्वेश्चंस करेंगे, बट दिमाग से करेंगे, दम लगा के करेंगे बच्चों। प्लीज वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बिकॉज प्रोत्साहन ही सफलता की सीढ़ी होता है। आप प्रोत्साहित कीजिए, फिर देखिए कहां सफलता लेके चलेंगे आपको। चलो देखिए, अगर मैं ए रेशो बी की बेटा बात करता हूं ना, तो ए रेशो बी कितना दिया मुझे, तीन रेशो पांच, क्लियर है। अगर मैं बी रेशो सी की बात करूं, ये भी कितना दिया मुझे, तीन रेशो पांच। तो यदि मैं इसको यहां पे करूं पांच और इसको भी करूं यहां पे पांच तीन, ठीक है, तो तीन तीन नौ, पांच तीन पंद्रह और पंचू पंजे पच्चीस, ठीक है। अब ध्यान से देखो बेटा, मुझे क्वेश्चन में दिया है the sum of their ages is one forty seven, यानी A plus B plus is how much, one forty seven, clear. यानी अगर मैं बात करूं उसको पी मानते हैं तो नाइन पी प्लस पंद्रह पी प्लस पच्चीस पी की वैल्यू कितनी आ गई, वन फोर्टी सेवन। तो बेटा ये कितना हो गया, देखो चालीस, फोर्टी नाइन पी, इसकी वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, वन फोर्टी सेवन। तो यहां से अगर मैं पी की वैल्यू निकालू, पी कितना आ गया मेरा, साफ साफ तीन। अब मुझे क्या निकालना है, बी, तो बी कितना है, पंद्रह, सो पंद्रह गुना तीन कितना होता है मेरा, ऑप्शन नंबर सी पैंतालीस। तो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों इस तरह के क्वेश्चन। प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। चलिए, if 76 is divided into four parts seven five three four, then the smallest part is. अब देखिए Proportion की जहां पे बात आती है ना, थोड़ा सा माथा ठनक जाता है कि Proportion क्या होता है। कुछ नहीं होता, इसको भी पार्ट्स ही बोला जाता है। जैसे अगर मैं बात करूं कि मेरे पास चार पार्ट्स हैं, देखो ए B C and D. Clear है? मैं बोलता पहला पार्ट है मेरे पास सेवन पी, दूसरा पार्ट है बेटा फाइव पी, तीसरा पार्ट है थ्री पी और चौथा पार्ट कितना है मेरे पास फोर पी। तो चारों को ऐड कर दो, सात पांच बारह, तीन पंद्रह, चार उन्नीस। तो मैं बोल सकता हूं नाइनटीन पी की वैल्यू कितनी है मेरे पास सेवेंटी सिक्स। सो पी की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों चार। तो मुझसे क्या पूछ रहा है smallest part, we have smallest part यानी तीन गुना चार, option number A is the right answer. तो देखो कितना आराम से किया, बट जब तक कॉन्सेप्ट नहीं होंगे स्टार्ट तो जब तक ये क्वेश्चन आपको हमेशा मुश्किल लगेंगे, आप फिर वेरिएबल लेके करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पे जुड़ते हैं। In a college the ratio of number of boys to girls is eight ratio five. मतलब क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो ध्यान से देखो पहले, यानी boys ratio girls, according to question कितना दिया बेटा एट रेशो फाइव। अब देखो मैं पहले दो क्वेश्चन में मैंने पी लगाया या मैंने कोई वेरिएबल यूज किया, अब मैं बिल्कुल नहीं यूज करने वाला। वो थोड़ा सा मैं बता रहा था कि कैसे इलेबोरेट कर सकते हैं इस क्वेश्चन में और इस क्वेश्चन में, बट अब मैं वो नहीं करूंगा। देखिए मुझे क्या बोल रहा है 160 गर्ल्स। अब देखो यहां पे ध्यान से देखो बॉयज टू गर्ल्स। अब अगर मैं बात करूं 160 गर्ल्स और बॉयज देख लेते हैं, अगर गर्ल्स 160 हैं तो मेरे पास I think if there are 160 girls boys to girls, तो ये कितने गुना होगा मेरे पास 32 टाइम्स। तो इसको भी 32 टाइम्स करो कितना हो गया 240 और 16 कितना हो गया 256। आई थिंक मुझे अगर मैं इसको थोड़ा सा करके देखूं, अगर मैं बॉयज़ को लेके देखूं तो क्या मेरे पास आंसर आएगा, मुझे लग रहा है बॉयज़ टू गर्ल्स होना चाहिए। uh, ये यहाँ पे बॉयज़ अगर मैं रखूं यहाँ तो देखो क्या मेरे पास आंसर आता है। इसका मतलब आठ की वैल्यू कितनी 160, 20 टाइम्स, तो इसको भी मैं 20 टाइम्स कर दूंगा बिल्कुल, तो कितना आएगा 100 इज माई आंसर. क्योंकि अगर मैं गर्ल्स करता हूँ तो गर्ल्स कितना आएगा 160 डिवाइडेड बाय 5, जो कि कितना होगा 32। तो आठ गुना यहाँ पे चार मुझे कहीं नहीं दिख रहा है, इसीलिए मुझे लगा कि यहाँ पे बॉयज होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़े। चलिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में आपको मिलेगा एक कॉन्सेप्ट बढ़िया सा। देखिए if seven twenty seven eighty two is divided into three parts proportion to, देखो मैं कहता हूं मेरे पास है तीन पार्ट है ना, A ratio B ratio C, और वो किसमें बेटा one ratio two, two by three और three by four, is that clear? वो है one ratio two, two ratio three and three ratio four. देखो जब भी आपके पास अपॉन में टर्म्स होना तो याद रखना डिनोमिनेटर मुझे बेटा हमेशा एक चाहिए। उसके लिए आप क्या करोगे, आप लेंगे एलसीएम। एलसीएम लो कितने का दो, तीन और चार का, जो कि मुझे साफ साफ दिख रहा है कितना आएगा मेरा बारह। तो इन तीनों टर्म्स को बारह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको भी बारह से करो, इसको भी बारह से करो, इसको भी बारह से मल्टीप्लाई कर दो, देखो क्या आएगा मेरे पास, चार तीन बारह, तीन चौके बारह, दो छिके बारह, तो six ratio eight ratio nine. तो ये मेरे पास मेरा फाइनल रिजल्ट आ चुका है। क्लियर है? इसका मतलब यदि मैं ए की बात करूं तो छह था, बी की बात करूं आठ था और सी की बात करूं तो कितना था नौ। तो मैं क्या कहूंगा नौ आठ सतारह छह तेईस। तो ट्वेंटी थ्री यूनिट की वैल्यू कितनी है मेरे पास, साफ साफ देखो 23 यूनिट की वैल्यू कितनी दी है? 782। तो what we have value of 1 unit, तो बेटा 1 यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी? 782 डिवाइडेड बाय 23, तो ये कितने आएगी मेरे पास? 34। ठीक है, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ? अ, 690 प्लस, प्लस ऑफ अपना कितना आएगा? 92 डिवाइडेड बाय 23 डिवाइडेड बाय 23, ये कितना हो गया? 4, ये कितना हो गया? 30। क्लियर है? तो मुझे बेटा क्या पूछा? First part, first part is how much? 6, तो 6 into 34 is how much? My option number C 192। तो देखिए कितना बेहतरीन तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं। The salaries of A B C are in the ratio 1 2 3, तो A ratio B ratio C ये कितना है? 1 2 एंड 3। ठीक है, if salary of B and C together is 6000, यानी मुझे कितना दिया है? 5 यूनिट की वैल्यू मुझे कितनी दी है बेटा? 6000। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी है मेरे पास? 1200। अब वो मुझे क्या कह रहा है? By what percent is the salary of C is more than A. देखो सीधी सी बात बताऊं, अगर आपसे ये पूछा जाए ना तो ये तो बिल्कुल निकालने की जरूरत ही नहीं है। मैं दोनों तरीके से बताऊंगा क्यों। देखो अगर ए की बात करूं तो 1200 टाइम्स हो जाएगा, ठीक है। सी की बात करें तो ये भी कितना हो जाएगा? 3600, क्योंकि मेरे पास एक यूनिट की वैल्यू 1200 आई है। क्लियर है? अब बेटा ध्यान से देखिए जरा, क्यों मैं कह रहा हूं कि इसकी जरूरत ही नहीं है, ये मुझे चाहिए ही नहीं, ये मुझे चाहिए नहीं, मैं इसी रेशो से बता सकता हूं। देखो अगर आप बात करोगे ए की और अब बात करेंगे सी की, ए है मेरे पास 1200 और सी है मेरे पास 3600, तो भाई 2400 का प्रॉफिट आया कितने पे? 1200 गुना 100%, सो बारह दूनी चौबीस, दो सौ परसेंट आ गया। अगर मैं रेशो लूं वन रेशो थ्री, तो अब क्या कहोगे? 2 का प्रॉफिट एक पे गुना 100, तब भी तो मेरा दो सौ ही परसेंट आ रहा है। तो कोई जरूरी नहीं, अगर ये ना भी दिया हो ना तब भी मेरा आंसर आया। क्लियर है? ये ब्यूटी है भैया, ये कुछ सीखोगे आप IBTS पे आके। क्लियर है? तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर कोई डाउट हो, कोई इंफॉर्मेशन चाहिए किसी भी एग्जाम से रिलेटेड, तो बेझिझक nine three one six four triple eight two one triple eight two two पे कॉल कीजिए और अपने डेमो भी आप यहाँ पे बुक कर सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन both facility are available on us. Okay, चलिए next is a sum of 427 is to be divided among A, B and C such that 3 times of A is equal to 4 times of B, 7 times of C। देखो अब ये एक नई टाइप है Ratio & Proportion की जो हमने अभी तक नहीं पढ़ी। सपोज करो मैं इसको K बोलता हूं, क्लियर है? So 3A is equal to K, so is equal to K by 3, clear है? Next is 4B is equal to K, तो B कितना, B कितना आ गया K by 4, क्लियर है? 7C is equal to K, तो C कितना आ गया मेरा K by 7, क्लियर है? So A ratio B ratio C यानी K by three ratio K by four ratio K by seven. तो के से के काटिए। हाँ देखो सिंपल सी बात, मैंने भी क्या बताया था आप लोगों को, हाँ जी क्या बताया था, बिल्कुल सही, सही पकड़े लड्डू के भैया, वो कहते हैं ना। देखो इसका मतलब कि सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस गुना तीन एट्टी फोर, यानी अब आप क्या करो, these are co prime numbers, तो इनको क्या कर दो 84 से मल्टीप्लाई, 84 84 इंटू ऑफ 84, तो ये कितना है मेरे पास 28, ये कितना आ गया मेरे पास 21, और ये कितना आ गया 12। तो A ratio B ratio C देखो यहां मैं लिखूंगा तो कितना आएगा मेरे पास, ये आएगा 28 रेशो 21 रेशो 12। तो देखो इसको ऐड करो जरा, कितना है मेरे पास 61। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितना दिया हो मुझे 427, 427। अब देखो भाई मैं कुछ नहीं कहता, सब नॉलेज बोलेगी IBTS के चैनल पे आपके अपने maths गुरु सनी भोंसले की। देखो मैं अब आप क्या करोगे, अब आप एक यूनिट की वैल्यू फाइंड आउट करना चाहोगे, मैं कहूंगा मत करो, मैं सिर्फ ये कहूंगा भाई एक को मैं किसी से मल्टीप्लाई करूं सात आ जाए, आप कहोगे गुरुजी सात से कर दो तो बात खत्म होगी भैया, ये सीखोगे आप IBTS पे, क्लियर है। तो शॉर्ट ट्रिक्स के साथ फास्ट कैलकुलेशन कर रही विद इन क्वेश्चन बताऊंगा आपको मैं, विद इन क्वेश्चन आपको सब सिखाया जाएगा। मैं कोई एक्स्ट्रा से आपको 10-12 लेक्चर नहीं बताने वाला कि कैलकुलेशन करो, नहीं, क्वेश्चन के अंदर जो कैलकुलेशन सॉल्व हम करेंगे ना, that is the master key of success in your exam. आने वाले जितने भी आपके एग्जाम है हिमाचल के, वो सब आप यहीं बैठे करोगे यूट्यूब पे, गारंटी दे रहा हूं, क्लियर है। बस जुड़े रहना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और शेयर तो करना ही करना होगा, क्लियर है। चलिए बच्चों अब देखिए सात आ गया तो मुझसे क्या पूछ रहे हैं, सी की वैल्यू, तो सी कितना था मेरा बारह गुना सात एट्टी फोर, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। Okay we have same question I think. चलिए seats for maths physics and biology in school are in the ratio five seven eight. अब देखो बेटा फाइव सेवन एट दिया वो मुझे, वो कह रहा है देखो अगर मैं बात करूं maths की, मैं बात करूं फिजिक्स की और मैं बात करता हूं बायोलॉजी की, मुझे कितना दिया हुआ है पांच सात आठ। देखो अगर मैं इसको पांच सात और आठ ही लेके चला तो मुझे पॉइंट कहीं ना कहीं दर्शाएगा, क्यों ना इसे मैं पचास ले लूं, इसे मैं सत्तर ले लूं, इसे मैं अस्सी ले लूं, मेरा काम और भी आसान हो गया। बिल्कुल सिंपल, कुछ भी नहीं करना। देखो इसका फोर्टी परसेंट कितना होगा मेरे पास, बीस जोड़ दीजिए तो ये फाइनल सीट कितनी होगी, सत्तर हो गया आपके पास, क्लियर है। चलिए इसमें कितना हुआ फिफ्टी परसेंट, यानी प्लस कितना हो गया आपके पास थर्टी फाइव, यानी ये कितना हो गया एक सौ पांच, और ये कितना हो गया आपके पास सेवेंटी फाइव परसेंट, यानी प्लस सिक्सटी कर दो, ये कितना हो गया एक सौ चालीस। तो बेटा ये कितना हो गया, पैंतीस से काटो दो तीन और चार, तो option number B is the right answer of this question, clear है। तो प्लीज ठोक दो लाइक भाई इस बात पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Joe's collection contain US Indian and British stamps. तो भाई यूएस है, इंडियन है और ब्रिटिश स्टैम्प से। क्लियर है? US to Indian five ratio two and Indian to British कितनी है मेरे पास? फाइव ratio वन। तो सिंपल बेसिक कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है ये। टू आएगा यहाँ पे, यहाँ पे कितना आएगा? पांच, तो पच्चीस, दस और दो। तो मुझसे क्या पूछ रहा है? यूएस टू ब्रिटिश, तो कितना आंसर आ गया? पच्चीस रेशियो दो। Option number D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए बच्चों, A ratio B is three ratio five, B ratio C two ratio three and A ratio B ratio C is मुझे निकालना है। चलिए अगर मैं ए रेशियो बी की बात करूं, मेरे पास कितना है? Three ratio five, B ratio C कितना है मेरे पास? Two ratio three. इस तरह क्वेश्चन काफी प्रैक्टिस चाहिए होगी हमें। पांच और ये दो, तो तीन दूना छः, पांच दूने दस, पांच तीन पंद्रह, तो छः दस पंद्रह is the right answer option number C. चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। चलिए 64 boys and 40 girls from a group of social worker during their membership drive the same number of boys and uh, girls join the group. How many members does the group have now if the ratio of boys to girls is 4 ratio 3? चलो देखो जरा, देखो मेरे पास क्या दिया है, मेरे पास बॉयज एंड गर्ल्स है ना, ये 64 है और ये कितने 40 है। अब बिल्कुल सिंपल सी बात है कि उन्होंने क्या बोला, देखो दो चीजों से आप कर सकते हो इस क्वेश्चन को। पहला देखो क्या दिया कि भाई मैंने किया पी नंबर ऑफ बॉयज और पी नंबर ऑफ गर्ल्स मैंने ऐड कर दी, तो कितना होगा 64 plus P upon 40 plus P, तो ये कितना होगा फोर बाई थ्री। क्लियर है? तो सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, तो ये कितना होगा 64 plus P into three is equal to forty plus P into four, तो ये कितना हो गया 192 plus three P is equal to one sixty plus four P, तो पी की वैल्यू कितनी आ गया बत्तीस। क्लियर है? तो यहाँ पे मेरे पास कितना आ गया बत्तीस। तो वो क्या पूछ रहा है, if the ratio boys और girls how many members does the group have now. अब ग्रुप हैव नाउ मतलब वो 64 इसकी वैल्यू पूछ रहा है टोटल, तो 64 प्लस 40 कितना हो गया 104 प्लस बत्तीस, बत्तीस चौंसठ, तो आंसर इज 168। ठीक है, आप ये भी कर सकते थे कि आप ऑप्शन लेके ना पुट कर लो, बट ऑप्शन लेके पुट करने की मैं बाद में बात बताऊंगा, अभी आप इतना ही रखो। क्लियर है? तो चलिए आज के लिए maths गुरु से इतना ही। तो मैं इजाजत चाहूंगा, प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और आप ऑनलाइन क्लासेस के लिए IBTS की ऑनलाइन एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं बेटा, ठीक है।
और यदि आप एप्पल यूजर्स हैं तो यहाँ पे इसको आप साफ साफ आपको कोड दर्शाया गया है minus two M D M Z D D K के हिसाब से, ठीक है। अगर आप डाउनलोड करते हैं एप्लीकेशन तो आपको असेस कौन कौन सा मिलेगा, ऑनलाइन क्लासेस। अगर आप कभी आ नहीं पाए ज्वाइन करने के बाद तो रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे, असेस मिलेगा आपको काफ़ी टाइम के लिए, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज मिलेगी, इसी के अंदर ebebooks मिलेंगे आपको सारी की सारी, ऑनलाइन क्विज, करंट अफेयर्स मिलेंगे आपको, digital magazine, online doubts sessions, group chat और परफॉर्मेंस चैट, मतलब परफॉर्मेंस और कैसे एनहांस होते हैं, डायरेक्टली टीचर से जुड़ते हैं यहाँ पे। क्लियर है? तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। SSC banking HPAS, we are the best in Himachal, okay, NT and HPS ऐसे एग्जाम्स। तो अगर आपको कोई डाउट हो तो nine six nine three one six four double eight two one और टू टू पे आप कॉल करके कभी भी आप क्वेरी ले सकते हैं, अपना डाउट पूछ सकते हैं और अपने डेमो भी यहाँ पे आप बुक कर सकते हैं। वी हैव लिमिटेड सीट्स, तो प्लीज़ आइए और टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पे प्लीज़ फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पता चलेगा कि क्या आपको क्वालिटी प्रोवाइड की जा रही है। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू। maths गुरु आज के लिए इजाजत चाहते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय।